Hello friends, welcome to my channel. और वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन फ्राइड राइस। तो सबसे पहले मैंने ये दो कप चावल लिए और इनको मैंने उबाल लिया है और साथ ही मैंने ये चिकन ले लिया है और इसको भी मैंने इस तरह छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। ये 250 ग्राम चिकन है। और साथ ही मैंने कढ़ाई ले ली है, इसमें मैं दो तीन टेबलस्पून ऑयल के डालूँगी। साथ ही इसमें मैं दो अदद अंडे इनको फेंट के इसमें डाल दूँगी। अंडे हमारे पक गए हैं, इसकी साइड बदल लेंगे और इसकी साइड चेंज कर लेंगे। अब इसको मैं इस तरह छोटा छोटा कर लूँगी। इस तरह को थोड़ा छोटा पीस बना लेंगे छोटे छोटे इसके। अब मैं इसको निकाल लूँगी। तो ये देखिए इस तरह मैंने पीस बना लिए। अब इसी कढ़ाई में मैंने दो तीन टेबलस्पून और ऑयल डाल दिया है और एक अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबलस्पून डाल दूँगी। इसको एक दो मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। अदरक लहसुन फ्राई हो गया हमारा, साथ ही इसमें मैं चिकन डाल दूँगी। इसको भी हम अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे और कलर चेंज होने तक पकाएंगे। कलर इसका चेंज हो गया है। साथ ही इसमें मैं सब्जियां शामिल कर दूँगी। ये एक कप मैंने मटर ले लिए, ये डाल दूँगी। एक कप गाजर है, ये भी इस तरह मैंने लंबाई में बारीक बारीक काट लिया, ये डाल दूँगी। एक कप बंद गोभी है, ये भी इस तरह मैंने इसको बारीक बारीक काट लिया, ये भी डाल देंगे और इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। सब्जियां आप अपनी मनपसंद भी ले सकते हैं। इसको हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इस इनकी बुनाई करेंगे। साथ ही इसमें मैं ये दो चिकन क्यूब्स हैं, आप चाहे तो चाइनीज़ नमक इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चिकन पाउडर भी डाल सकते हैं। छोटा चम्मच मैंने ये चीनी का भर के डाल दिया है। साथ ही इसमें मैं वन टेबलस्पून नमक डाल दूँगी। ये भून लिया मैंने इनको। अब बस थोड़ा सा पानी लगा के हाफ़ कप इसको अब हम ढाँप के रख देंगे ताकि सब्ज़ी अच्छी तरह गल जाए। ये देखिए पानी खुश्क हो गया है और सब्ज़ियाँ भी हमारी पक गई हैं। और मटर को चेक कर लेंगे। तो ये देखें ये नाइन्टी परसेंट गल गए हैं। अब मैं इसमें ये कप शिमला है ये डाल दूँगी। इसको भी अच्छी तरह भून लेंगे।
और साथ ही इसमें मैं ये दो कप जो मैंने चावल उबाल के रख लिए थे, ये डाल दूँगी। और साथ ही इसमें मैं ये अंडे जो मैंने पहले फ्राई किए थे, ये डाल देंगे। और वन टीस्पून ये काली मिर्च का पाउडर है, ये डाल देंगे ऊपर। और इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे चावल और सब्ज़ियों को। तो सब्ज़ियाँ और चावल मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिए हैं। साथ ही इसमें मैं वन टेबल स्पून सिरका डाल दूँगी, वन टेबल स्पून सोया सॉस। और इसको हम ढाँप के रख देंगे, तकरीबन दस मिनट के लिए दम पे रख देंगे। तो ये देखिए दम हमारा हो गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो आपने ये देखा मैंने कितनी आसानी से और रेस्टोरेंट जैसे स्टाइल में मैंने आपको बनाना सिखाया है। नमक मिर्च आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। अब इसको मैं प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये देखें हमारी चाइनीज़ फ्राइड राइस चिकन तैयार है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का शुक्रिया।